हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक कंप्लीट स्क्वायर शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्डवर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो आप यहाँ पर देखेंगे काफ़ी अच्छी लंबाई में इनकी फिंगर्स नज़र आ रही हैं और ख़ास तौर पर इनकी शनि फिंगर को अगर देखा जाए तो काफ़ी अच्छी लेंथ में है और साथ ही साथ अच्छी थिकनेस भी इन फिंगर्स की यहाँ पर नजर आ रही है। फिंगर्स का थिक होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के भीतर काफ़ी अच्छी एनर्जी एंड स्टैमिना रहने वाला है और शनि फिंगर का अच्छी लेंथ में होना यह दर्शाता है कि ऐसे व्यक्ति काफ़ी मेहनती नेचर के होते हैं और एक अच्छी डिसिप्लिन पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। अगर हम बात करें इनकी इंडेक्स फिंगर की, आप यहाँ पर देखेंगे इनकी बृहस्पति की फिंगर काफ़ी अच्छी लंबाई में है, बिल्कुल स्ट्रेट है, जिसकी वजह से ऐसे नेटिव के भीतर काफ़ी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज देखी जा सकती हैं। उसी के साथ साथ अगर हम इनकी सूर्य फिंगर की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे सूर्य फिंगर की लेंथ यहाँ पर लगभग बृहस्पति फिंगर के इक्वल होती हुई एक अच्छी लंबाई में इस रिंग फिंगर का होना दर्शाता है कि नेटिव की क्रिएटिविटी का लेवल काफ़ी अच्छा रहने वाला है। ऐसे व्यक्ति क्रिएटिव माइंडेड होने के साथ साथ काफ़ी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज भी इनके भीतर रहती हैं। सूर्य फिंगर का अच्छी लंबाई में होना यह भी दर्शाता है कि नेटिव का एक अच्छा सोशल सर्कल भी रहेगा। अगर हम मरकरी फिंगर की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो मरकरी फिंगर है अच्छी लंबाई में नजर आ रही है। मरकरी फिंगर का अच्छी लंबाई में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स काफ़ी बेहतर रहने वाले हैं। ऐसे व्यक्ति का बिजनेस सेक्यूमेन भी काफ़ी स्ट्रांग होता है। लेकिन यह फिंगर थोड़ा सा लो सेट है, जिसकी वजह से थोड़ी शाई नेचर रह सकती है। आप देख सकते हैं अगर मैं यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करता हूँ तो यह फिंगर आपको काफ़ी नीचे से शुरू होती हुई नजर आएगी, जबकि बाकी की सभी फिंगर्स यहाँ पर हाई सेट नजर आ रही हैं। इस फिंगर का लो सेट होना नेटिव को थोड़ा शर्मीला स्वभाव देता है, हेजिटेशन वाली नेचर ऐसे व्यक्ति की रह सकती है, लेकिन इस फिंगर की लंबाई की वजह से कोई भी नेगेटिव प्रभाव नहीं रहता। जब यह फिंगर अच्छी लंबाई में हो तो ऐसे व्यक्ति के कम्युनिकेशन स्किल्स और कैलकुलेशंस करने की जो काबिलियत है वो काफी बेहतर हो जाती है। अगर हम बात करें इन दोनों फिंगर्स के बीच में बनने वाले गैप की, तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी सूर्य फिंगर और बुध फिंगर के बीच में इस एरिया में काफी अच्छा गैप मेंटेन्ड है। इस तरह का गैप होने से नेटिव काफी इंडिपेंडेंट स्वभाव का होता है। ऐसे व्यक्ति अपने सभी डिसीजंस खुद से लेना पसंद करते हैं। किसी के दबाव में रहकर कोई भी काम कर पाना इनके लिए काफी मुश्किल हो जाता है। इस तरह का गैप होने की वजह से थोड़ा सा जिद्दी स्वभाव भी व्यक्ति का देखा जा सकता है। यहाँ पर आप देखेंगे फिंगर्स के बीच में कुछ हल्के गैप्स इन एरियाज में भी आपको नजर आएंगे। इसकी वजह से थोड़ा खर्चीला स्वभाव रहने की संभावनाएं भी यहाँ पर काफी ज्यादा प्रबल हो जाती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह की एक रेखा बनती हुई, जिसमें इनका सूर्य पर्वत, शनि पर्वत और बृहस्पति तीनों को बहुत अच्छी स्पेस मिलती हुई। लेकिन यहाँ पर इनका जो मरकरी है थोड़ा सा लो सेट है, उसके बावजूद भी मरकरी माउंट का जो एरिया है आप देख सकते हैं काफी उभरा हुआ है। मरकरी माउंट का उभरा हुआ होना और एक लंबी मरकरी रेखा का हाथ में मौजूद होना बहुत ही बेहतर रिजल्ट देता है। आप देख सकते हैं इस तरह की एक रेखा जिसको हम बुध की रेखा या Mercury Line भी कहते हैं। इस तरह की लंबी रेखा जिन लोगों के हाथ में होती है इनके कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत बेहतर हो जाते हैं। खास तौर पर इस तरह की रेखा को बिजनेस लाइन भी कहा जाता है। ऐसे व्यक्ति किसी न किसी तरह के बिजनेस के जरिए या ट्रेडिंग के जरिए भी काफी अच्छा धन कमा पाने में अपने जीवन में कामयाब रहते हैं। और यही वो रेखा है जिसकी मदद से हथेली में एक मनी ट्रायंगल की फॉर्मेशन होती है। आप देख सकते हैं इनकी हथेली में, थोड़ा क्लोजअप में आप देखेंगे इनके हाथ में तीन रेखाओं से काफी अच्छा मनी ट्रायंगल बनता हुआ। यह जो रेखा है इसको हम फेट लाइन कहते हैं। यह जो दूसरी रेखा है इसको कहा जाता है माइंड की लाइन। और यह जो तीसरी लाइन है जो थोड़ा सा मनी ट्रायंगल को खुला छोड़ रही है इस एरिया से, इसको कहा जाता है Mercury Line. आगे चलकर अगर यह ट्रायंगल भी बंद हो जाता है तो यह मनी अकोमुलेशन के मामले में इन्हें लकी बनाएगा। लेकिन अगर इस तरह का ट्रायंगल खुला रहता है तो इनकम काफी अच्छी होती है, लेकिन फिर भी नेटिव के पास धन रुक नहीं पाता।
बात करते हैं इनके सूर्य पर्वत की, तो आप यहाँ पर देखेंगे इनका जो सूर्य का एरिया है बिल्कुल फ्लैट नजर आ रहा है, लेकिन हथेली में सूर्य रेखा मौजूद है। बेशक यह रेखा बहुत ज्यादा लंबाई में यहाँ पर नजर नहीं आ रही। आप देख सकते हैं इस तरह की एक सूर्य रेखा इनकी हथेली में, इनकी हार्ट लाइन के बिल्कुल पास से यह रेखा शुरू होती हुई। इस तरह की सूर्य रेखा होने से नेटिव को इस रेखा का लाभ लेटर एज में जाकर मिल पाता है। 50 प्लस की एज के बाद ऐसा व्यक्ति बहुत अच्छा सोशल सर्कल बना पाने में और अपनी बहुत अच्छी पहचान बना पाने में कामयाब रहता है। इस माउंट का फ्लैट होना या दबा हुआ होना नेटिव को यश में कमी की दिक्कत भी देता है। बात करते हैं इनके शनि पर्वत की, तो आप यहाँ पर देखेंगे यह जो एरिया है शनि का एरिया कहलाता है। यहाँ पर शनि माउंट काफी अच्छा नजर आ रहा है, लेकिन शनि रेखा की अगर हम बात करें तो शनि रेखा में कुछ ओवरलैपिंग्स होती हुई भी आप देख पाएंगे। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा। यह जो रेखा नीचे से काफी अच्छी स्ट्रेंथ से शुरू होती हुई यहाँ पर आकर इस रेखा में एक हल्का सा ओवरलैप आपको नजर आएगा। यहाँ से यह रेखा कुछ इस तरह से डबल होती और ओवरलैपिंग के साथ आगे बढ़ती हुई। इस तरह की रेखा होने से नेटिव को जीवन में कई बार उतार चढ़ाव का सामना भी करना पड़ता है, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे एक तो इस रेखा में आपको एक गैप नजर आएगा, दूसरा कुछ इस तरह की रेखाएं इनकी इस भाग्य रेखा को क्रॉस कर रही हैं, जिसकी वजह से जीवन में काफी अप्स एंड डाउन्स रहते हैं। लाइफ में इनकम अच्छी रहती है, लेकिन बार-बार स्ट्रगल का सामना भी व्यक्ति को करना पड़ता है। अगर हम बात करें इनके गुरु पर्वत की, तो आप यहाँ पर देखेंगे इनका जो बृहस्पति का एरिया है काफी उठा हुआ है और इस माउंट के ऊपर थोड़ी ओवरलैप्ड लाइनों से एक गुरु वलय बनता हुआ भी नजर आ रहा है। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा। यह जो एरिया है यह बृहस्पति का एरिया कहलाता है और अगर यहाँ पर कुछ इस तरह से एक अर्ध चंद्रमा की आकृति बने, जैसे मैंने अभी ड्रॉ की है, इसको हम रिंग ऑफ सोलोमन या गुरु वलय कहते हैं। यह चिन्ह होना काफी लकी होता है और लेकिन अगर इस तरह से पूरी तरह से क्लियर बने और बिना टूटे हुए रेखाओं से बने तो इसका प्रभाव सबसे ज्यादा होता है। लेकिन यहाँ पर भी आपको इस तरह का चिन्ह नजर आएगा, वो कुछ इस तरह की रेखाओं से बन रहा है जिसमें थोड़ी-थोड़ी ओवरलैपिंग और ब्रेक्स आपको नजर आएंगी। लेकिन इस माउंट के ऊपर किसी भी तरह से गुरु वलय बने तो यह नेटिव को स्पिरिचुअल नेचर देता है। ऐसे व्यक्ति धर्म कर्म के काम करने वाले होते हैं और खास तौर पर 40 प्लस की एज के बाद अपनी इसी नेचर की वजह से समाज में काफी अच्छा मान सम्मान पाने में भी ऐसे व्यक्ति कामयाब रहते हैं। और आप यहाँ पर देखेंगे कुछ रेखाएं आपको नीचे से ऊपर की तरफ चलती हुई, इस तरह की रेखाएं जिनको हम प्रोग्रेस लाइंस कहते हैं। जैसे आप देखेंगे यहाँ पर सबसे लंबी एक रेखा, उसके साथ साथ कुछ और रेखाएं नीचे से ऊपर की तरफ बढ़ती हुई। यह रेखाएं जीवन रेखा की तरफ से उठकर ऊपर की तरफ आती हैं।
इस तरह की छोटे छोटे ऑफशूट्स को प्रोग्रेस लाइंस का नाम दिया जाता है और ऐसी रेखाएं होना काफी अच्छा माना जाता है। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव के जीवन में निरंतर प्रोग्रेस होती है। ऐसे व्यक्ति अपनी लाइफ में धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं और काफी अच्छी ऊंचाई तक पहुंच जाते हैं। अगर हम बात करें इनकी हृदय रेखा की यानी हार्ट लाइन की, तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो हार्ट लाइन है कुछ इस तरह से काफी अच्छी गोलाई में नजर आ रही है और साथ ही साथ इसमें से एक ब्रांच निकलकर इस तरह से एक विष्णु सिंबल की फॉर्मेशन करती हुई भी नजर आ रही है। इस तरह का चिन्ह बनना काफी भाग्यशाली होता है। जिन लोगों की हथेली पर इस तरह का चिन्ह बनता है ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में खूब तरक्की करते हैं। लेकिन अगर ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से धन कमाने की कोशिश करे तो जीवन में काफी विपरीत रिजल्ट भी इस चिन्ह के देखने को मिलते हैं। तो ऐसे व्यक्ति की तरक्की जो है रुक सकती है और लाइफ में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स का, दिक्कतों का सामना ऐसे व्यक्ति को करना पड़ सकता है। ओवरऑल देखा जाए तो काफी अच्छी इनकी हार्ट की रेखा है, लेकिन इसमें से कुछ इस तरह की ब्रांचेस का नीचे की तरफ निकलना अच्छा संकेत नहीं माना जाता। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव को लेटर एज में चलकर ब्लड प्रेशर जैसी दिक्कतें होना और हृदय संबंधी कुछ प्रॉब्लम्स होने की संभावनाएं रहती हैं। और इस तरह की रेखाएं होने से नेटिव को जीवन में इमोशनल सेटबैक्स का सामना भी अपनी लाइफ में करना पड़ सकता है। बात करते हैं इनकी माइंड लाइन की, तो आप यहां पर देखेंगे माइंड लाइन थोड़ा सा नीचे की तरफ झुकती हुई। इस तरह की माइंड लाइन होने से नेटिव की इमेजिनेट करने की कैपेबिलिटी काफी अधिक रहती है। आप देख सकते हैं इनके हाथ में इस तरह से यह रेखा थोड़ा नीचे की तरफ डिप लेकर चंद्र पर्वत की तरफ बढ़ रही है। ऐसी लंबी मस्तिष्क रेखा का होना एक बहुत अच्छी मेमोरी तो व्यक्ति को देता है, लेकिन साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति की कल्पनाशीलता बहुत अधिक रहती है। ऐसे व्यक्ति बहुत ज्यादा सोच विचार करने वाले होते हैं, बहुत ज्यादा सोचने वाले होते हैं, जिस वजह से थोड़ी एंग्जाइटी की दिक्कत रहने की संभावनाएं, थोड़ा स्ट्रेस रहने की संभावनाएं भी बढ़ जाती हैं। अगर हम देखें इनकी लाइन ऑफ लाइफ को, तो आप यहाँ पर देखेंगे लाइफ लाइन काफी अच्छी लंबाई में नजर आ रही है। लाइफ लाइन में से निकलकर एक ब्रांच बाहर की तरफ जाती हुई आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा। यह इनकी लाइफ लाइन है और यह लाइन कुछ इस तरह से और एक ब्रांच इसी में से इस तरह से बाहर की तरफ निकलती हुई भी आपको नजर आएगी। इस तरह की ब्रांच बाहर की तरफ अगर लाइफ लाइन से जाती हुई नजर आए तो यह लंबी दूरी की यात्राओं को इंडिकेट करती है। ऐसी रेखा होने से व्यक्ति को जीवन में कई बार विदेश यात्राएं करने का मौका मिलता है। फॉरेन ट्रेवल्स के साथ साथ लंबे समय के लिए लॉन्ग स्टे का मौका भी ऐसे व्यक्ति को जीवन में मिल सकता है। और आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की रेखाओं से यहाँ पर आपको एक फिश जैसी आकृति बनती हुई नजर आएगी। इस तरह का चिन्ह बनना व्यक्ति को जीवन में कई बार अचानक धन लाभ भी दिलवाता है। अगर हम बात करें इनके शुक्र पर्वत की, तो यह जो एरिया है आप देख सकते हैं उभरा हुआ है।
वीनस माउंट अगर उभरा हुआ हो तो जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं ऐसे व्यक्ति को मिलती हैं। यहाँ पर एक हल्का सा ब्राउन कलर का तिल भी आपको नजर आएगा। साथ ही साथ काफी सारी ऐसी रेखाएं जिनकी वजह से नेटिव को मैरिड लाइफ में दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, फैमिली लाइफ डिस्टर्ब रह सकती है। इस तरह के चिन्ह होने से नेटिव को फैमिली की तरफ से वरीज मिलने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। अगर हम इनके चंद्र पर्वत की बात करें तो आप देख सकते हैं इनका जो मून का एरिया है यहाँ पर आपको उभरा हुआ नजर आएगा, लेकिन इस माउंट के ऊपर इस तरह की रेखा का होना नेटिव को किसी तरह की एडिक्शन भी दे सकता है। इस तरह की रेखा को विया लिसिविया कहा जाता है। ऐसी रेखा होने से नेटिव को किसी सब्सटेंस से या किसी मेडिसिन की एडिक्शन होने की या एलर्जी होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। और आप देख सकते हैं ऐसी रेखाएं अगर काफी ज्यादा मात्रा में इस माउंट के ऊपर मौजूद हों तो नेटिव को थोड़ी एंग्जाइटी रहने की दिक्कत भी रहती है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।